So guys, PUBG में बोलूँगा क्योंकि उससे काफी जादा लोग जो है वो उफेंड हो जाते हैं लेकिन Battlegrounds Mobile India जो है उसके लिए pre-registration स्टार्ट हो चुके है और बात कुछ ऐसी है कि जो भी उसके लिए pre-register सबसे पहले कराएगा उसको कुछ rewards मिलेंगे उसको कुछ special outfits मिलने वाले हैं और साथी साथ कुछ points भी मिलने वाले हैं तो चलिए बिना किसी देर किया सबसे बहले काम की बात करते हैं और आपको बताता हूँ कि कैसे आपको Battlegrounds Mobile India के लिए pre-register कराना है और उसके बाद गेम से जूड़ी बाकी बाते करेंगे हलो गाइस आप देख रहे हैं 91 Mobile और मैं हो शिबाम चाथरी बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया के लिए pre-register करने के लिए सबसे बहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है और यहां पर जाकर आपको बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया के नहम से सर्च करना है और यहां पर आपको जहां install का option मिलता है दोस्तों वहीं पर आपको pre-register का यह option मिल जाएगा इस पर आपको टैप करना है और टैप करने के बाद ध्यान रहें नीचे automatic install का जो यह option है इस कौन कर देना है यह से क्या होगा कि जब भी आपका जो game available होगा तो खुद बखुद आपके phone प यहां उसमें क्या क्या खास है सो कुछ यहां पर पिक्चर जो है वो कंपनी ने गेम्स की शेयर कर दी है और यहां पर आपको अर्सदवार्सी देखने के लिए मिल रहे हैं लगता है कि इनको इस game का यहां पर brand ambassador के तौर पर रखा गया है साथ ही साथ आपको कुछ gameplay की यहां यहां पर धलकिया भी देखने के लिए मिलेंगी और यह है कुछ different different posters और thumbnails जो की company ने आप रिलीज किये हैं और लिखा है कि pre-register get exclusive outfits तो दोस्तों इसके बात करते हैं कि क्या-क्या कुछ special मिलने वाला है about this game में जाकर और यहां पर देखा है कि welcome to battlegrounds mobile India pre-register and get amazing rewards we welcome our beloved fans of battle royale games to battlegrounds mobile India directly service by Crafton तो wait over हो गया है pre-register जो है वो आप कर सकते हैं game के लिए और चार amazing pre-registeration जो rewards है वो है एक तो है आपको reckon mask मिलेगा reckon outfit मिलेगी celebration expert title दिया जाएगा और 300 ages का reward जो है वो भी मिलने वाला है जो pre-register इसके लिए करेंगे तो दोस्तों जाए pre-register कीजे और इससे आगे हम पढ़ेंगे तो यहां पर लिखा हुआ है gameplay के बारे में कि set in a virtual world battlegrounds mobile India is a battle royale game where multiple player employees strategies to fight and with the last man standing on the battlegrounds तो यह battlegrounds जो mode है उसे ही के बारे में बताया क्या है free to play multiplayer experience in battlegrounds mobile India players can be battle it out in diverse games mode which can be squad based on ever one on one तो यहां पर यह कुछ बाते जो है game प्रेसे जुड़ी ही वो बताई गई है कि किस तरीके से battle mode में आपको battle royale mode में game देखने के ले मिलेगा और यहीं पर यह थी मतब यह जो कुल मिला कर यह जो इसका यहां पर abouts game में लिखा हुआ है जो काम की बाती है हमारी वोदी की pre-registration पर जो आपको reward मिलने वाले है वो मैं आपको बता ही चुका हूं तो दोस्तों यह है battlegrounds mobile India का पूरा एक pre-registration process और अब बात करते हैं कि क्या कुछ scheme में नया है So guys यह था पूरा battlegrounds mobile India का registration process इसी के साथ आपको यह बता दूँ कि फिलाल 3 registration केवल और केवल android platform के लिए start हुआ है iOS के लिए अभी फिलाल कोई जानकारी कोई official release नहीं है साथ ही साथ में आपको यह बता देता हूं कि battlegrounds mobile India जो है वो PUBG जो था उससे कई माइनों में अलग है सब और केवल यह वर्जन इंडिया में ही available होगा globally आपको किछी दूसरी country में battlegrounds mobile India देखने के लिए नहीं मिलेगा दूसरी बात यह इसमें जो इंडियन स्पेसेफिक आपको dress outfits देखने के लिए मिलने वाली है जो under 18 HK players होंगे उनके लिए कुछ restricted policies है और यही नहीं अगर matching भी जो होगी आपके खेलते हुए वो केवल इंडियन प्लेयर्स के साथ ही होने वाली है और सबसे वड़ी बाद यह क्राफ्टर ने डवलप किया है जबकि पबजी मोबाइल इंडिया था वो टैंसेंट जो है उसने डवलप किया था तो यह थी battlegrounds mobile इंडिया की पूरी registration process प्र